Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में घर पे ही हम weight loss कैसे कर सकते हैं, वो भी घर ही के सामान से, वो बताऊंगी। तो अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। तो आप बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में, इंस्टेंट तरीके से आप अपना weight loss कर सकते हो, वो भी घर ही के सामान से। आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से आपका weight loss हो जाएगा। अगर आपने इसको रेगुलर पिया ना तो कई सारी बीमारियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। और इसको आपको दो टाइम लेना है इस ड्रिंक को। आपको एक तो सुबह खाली पेट लेना है और फिर आपको शाम को छः से सात बजे के बीच में लेना है। जब भी आप इस ड्रिंक को बनाकर ट्राई करो ना, तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको ऑयली फूड और जो शुगर की चीज़ें होती हैं, जैसे मीठी चीज़ें होती हैं, उनको बिल्कुल अवॉइड ही कर देना है, ताकि ये ज़्यादा फ़ायदा करेंगे। तो बनाने के लिए आप ये देख सकते हो, सबसे पहले मैंने अलसी ले ली है। तो अलसी सभी के घर में अवेलेबल हो जाती है और वज़न कम करने में बहुत ही अच्छा सोर्स मानी जाती है। अलसी को आप वैसे भी नॉर्मली भी खा सकते हो, चबा भी सकते हो, जैसे हम खाते हैं ना कोई भी ड्राई फ्रूट, वैसे भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, इंटेक कर सकते हो, उससे भी बहुत ही अच्छी तरीके से वज़न कम होगा। और साथ साथ में मैं आज आपको इसकी ड्रिंक भी बनाना बताऊँगी। तो अलसी सबसे पहले आपको ले लेनी है इस तरीके से फ्रेश बिल्कुल। तो अब इसको ना हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसको रोस्ट कर लेना है। और अलसी के साथ साथ ही आप देख सकते हो मैंने ले लिया है इस तरीके से अजवाइन। तो अब इसमें अजवाइन भी डाल देंगे। अलसी मैंने इस टाइम आप ये देख सकते हो एक बड़ा कटोरा लिया था और अजवाइन मैंने बिल्कुल एक छोटी कटोरी होती है ना, वो उसके नाप से लिया है। और अभी मेरे थोड़ा सा गला ख़राब है, इसीलिए थोड़ी सी आवाज़ सही नहीं आ पा रही है, तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगी। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हो दोनों ही चीज़ों को हमारे को सेक लेना है अच्छी तरीके से। तो इन दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से सेक लेंगे। इनको चार से पाँच मिनट लगेंगे सेकने में। ये पता है सेकने जब सेक जाएंगे ना तभी खुद ही तड़कना स्टार्ट हो जाएंगी अलसी। तो अलसी आपको इस तरीके से सेक लेना है। तो आप चाहे तो मार्केट में ना दो टाइप की अलसी आती है, एक कच्ची कच्ची अलसी आती है और एक सीकी हुई अलसी भी आती है। तो आप सीकी हुई अलसी का भी यूज़ कर सकते हो। इस टाइम मैंने कच्ची अलसी का यूज़ किया था, इसीलिए मैं इसको सेक रही हूँ। तो अब दोनों ही चीज़ों को हमारे को ना प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेना है। इसको आपको पीस लेना है पाउडर फॉर्म में। अगर आप गर्म गर्म को पीसोगे ना तो बिल्कुल अच्छी तरीके से नहीं पीस पाएगा, तो थोड़ा इसको ठंडा करेंगे उसके बाद पीसेंगे। और अब इसमें आपको काला नमक डाल देना। काला नमक ना हमारे गले के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है और सर्दियों में आपको इस तरीके से काला नमक यूज़ भी करना चाहिए। इसको सीधा नमक भी बोलते हैं और इसको काला नमक भी बोलते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा ठंडा होने के बाद इस, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा सीधा नमक और फिर ना इसको बिल्कुल बारीक पाउडर फॉर्म में पीस लेंगे। तो ये पाउडर आपका बहुत ही अच्छी तरीके से मदद करने वाला है वज़न कम करने के लिए। तो आपको सुबह सुबह ना इसको सबसे पहले तो खाली पेट पी लेना है गर्म पानी के साथ साथ, और फिर आपको दस से पंद्रह मिनट Exercise करनी है। कोई भी हैवी वर्कआउट नहीं करना है, नॉर्मली आप Exercise कर सकते हो। और इस ड्रिंक को ना एटीन प्लस लोग ही कंज्यूम कर सकते हैं, मैं आपको अभी बता देती हूँ। तो ये पाउडर तो बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। आप इसको एक एक से डेढ़ साल के लिए स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ये मैंने पतीला ले लिया, तो गैस का फ्लेम ऑन करेंगे।
तो गैस का फ्लेम आपको ऑन करके सबसे पहले पतीले को अच्छी तरीके से गर्म कर लेना और फिर इसमें डालेंगे हम पानी। अगर आप तीन चार लोग हैं तो आप तीन चार ग्लास ले सकते हो और अगर आप एक मेंबर के लिए बना रहे हो तो आप एक ग्लास भी ले सकते हो। तो इस तरीके से मैं तो दो ग्लास बना रही हूँ। बहुत ईजी तरीके से अब आपको ये ड्रिंक बना लेनी है। तो सबसे पहले तो पानी को गुनगुना करेंगे और फिर इसमें डाल देंगे हम अलसी का पाउडर। तो एक चम्मच के लगभग आपको अलसी का पाउडर ले लेना है। तो ये मैंने ना दो ग्लास लेते ना तो दो ग्लास के लिए दो लेंगे और एक ग्लास के लिए एक अलसी का, एक अलसी की चम्मच आपको ले लेनी है पाउडर फॉर्म में। तो इसको अच्छी तरीके से उबाल लेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए आपको उबाल लेना है इसको अच्छी तरीके से। बहुत ही फ़ायदा करता है ये ड्रिंक। तो एक बार आप बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी उनको नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगे। और इसकी जितने भी फ़ायदे और नुकसान होते हैं ना अलसी के, मैं आपको पूरा डिस्क्रिप्शन में लिख के बता दूँगी, तो वहाँ पर जाके आप जानकारी देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। तो ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है ड्रिंक। तो अब इसको ना हम ग्लासेस में सर्व कर लेंगे। तो आपको ना चार से पाँच मिनट तक पकाते रहना है इसको। और अब इसमें सबसे पहले तो नींबू डाल देंगे हम। तो आपको नींबू ले लेना है। नींबू भी वज़न कम करने के लिए बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है और अलसी पानी के साथ आप नींबू लोगे ना तो वो बहुत ही फ़ायदा भी करेगा। तो मैंने आधी चम्मच इस तरीके से ये देख सकते हो अलसी के पानी के लिए मैंने सबसे पहले तो आधी चम्मच के लगभग नींबू ले लिया था और अब इसमें डाल देंगे हम पानी। तो ये मैंने कटोरी में और इस तरीके से ग्लास में इस पानी को सर्व कर लिया है। आपको गरम-गरम नहीं पीना है, केवल गुनगुना पानी पीना है। जैसे आप गुनगुना सुबह पानी पीते हो ना, उसी तरीके से आपको गुनगुना पानी पीना है। आप चाहो तो इसको ना खाना खाने इसके आधा घंटा बाद भी ले सकते हो इस पानी को। और आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है कि आप जिस जब भी इस पानी को लो ना तो उसके आधे घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। तो ये बहुत ही आसान तरीके से ड्रिंक बन के तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये ड्रिंक अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो ये देख सकते हो नॉर्मली पहले तो आप इस तरीके से ये पानी पाउडर में भी आप उबाल सकते हो, दूसरा ये गर्म पानी में भी आप डाल सकते हो पाउडर को। तो मैंने थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लिया, तो उसमें अब एक चम्मच पाउडर को आप डालकर पी सकते हो, या नॉर्मली भी आप ना गर्म पानी में इस इस तरीके से ना अलसी को उबाल के पी सकते हो। तो दो टाइप से आप पी सकते हो पानी को, ये बहुत ही फ़ायदा करेंगे अलसी अगर आप इस तरीके से इनको यूज़ करोगे तो। दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।